नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका इस सब्सक्राइब में वीडियो को पूरा देखिए कोई भी आपका फीडबैक है कोई सजेशन में तुरंद वीडियो में कमेंट करके जरूर रता ही है अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लिए और ऐसे वीडियो लगातार फ् सारे कोईशन अटेम्ट करिया और इसको अपना तुरंद दिये हुए हैं आपको बताना है कि कौन सा स्थेट्मेंट यहाँ पर सही है पहला यहां पर दिया हुआ है कि यह जो वश है संस्था पर कौन था श्री शान्तमूल तो यह वाला statement यहां पर पांदरभत कहा गया है तो यह वाली बात भी यहां पर सही है देखिए बड़ा इंपोर्टेंट है ऐसे वंश जो जादा हाइलाइट नहीं है लेकिन इन से रिलेटेट जब कोशन्स आपको एक्जाम में मिलता है तो बहुत सारे केंडिडेट जो थे वो कंफ्यूज हो जाते ह है कि exactly मतलब यह तो हमने पढ़ा ही नहीं था ठीक है तो यह इश्वाकू वंश के बारे में जरूर आपको याद होना चाहिए इन दोनों स्टेट्मेंट को तो इस तरीके से इसका जो सही आंसर वो क्या होगा दोनों ठीक है सो कोशन नंबर टू की बात करें यहां पर बात ह हो रही है पंचायती राज का जो शुबारंब हुआ वो कौन से स्टेट में हुआ आपका पंजाब है राजस्थान जारखंड या फिर उत्तर प्रदेश तो मुझे लगता है कि आपको इसका आंसर पता होना चाहिए सही आंसर क्या होगा राजस्थान सेकिंड जो है वो यह भटताना है ठीक है सबसे पहले हं बात करें मांड़ की तो मांडा आपका उत्तर प्रदेश में नहीं है कहा पर है यह जेंड कि जम्म्मी कश्मीर ठीक है महात्मा बुद्ध को ग्यान प्राप्त हुआ एक तो फैक्ट आपको ये भी याद रखना चाहिए कि कौन सी रिवर के किनारे हुआ तो वो है आपका निरंजिना रिवर अब यहाँ पर आधुनिक युग में इस नदी का नाम क्या है ये आपको बताना है तो इसमें आप्शन से आपके फालगू है रावी है, मोहना है और गोदावरी है तो सही आंसर क्या होगा आपका नमबर वन यानि की फालगू रिवर ये इसका आधुनिक नाम है जो की पहले निरंजिना थी ऐ जिसके किनारे यो था महत्मा बुद्ध को ग्यान प्राप्त हुआ इसके बाद आज का अगला कोष्शन यहाँ पर है इल्ट्थ मिश्र के बारे में तो यहाँ पर इल्ट्थ मिश्र जो है इनके सिक्कों पर जिस खलीफा का नाम जो है गुदा हुआ मिला है वो कौन से खलीफा है उनका नाम क्या है यह आपको यहाँ पर बताना है तो यहाँ पर जो options है वो है आपके अलमुस्तकीन, अलमुस्तंसीर, अलसुबक्तगीन या फिर इन में से कोई नहीं तो यहाँ पर सही answer क्या होगा अलमुस्तंसीर, ठीक है, यानि कि second वाला वो यहाँ पर correct होगा तो आज का अगला कोशन है, कोशन नंबर 7 जिसमें बात करी गई है इसमें से कौन सा छेतर है, जो यूक्रेम में है यह डोनेट्स है, कुजनेट्स है, या फिर आपका लंका शायर है, या फिर सार है तो सही आंसर क्या होगा आपका डोनेट्स, यानि कि number 1 जो है वो यहाँ पर सही होगा अगला कोशन यहाँ पर है, निम्न इस्थानिये पवनों में से कौन सी जो है वो ठंडी हवाएं है ठंडी पवन कौन सी यह बताना है, पैमपीरो है, चिनहूक है, सिरको है या फिर जोंडा है तो देखिए यहाँ पर तीन तो ऐसी है जो गर्म है और एक ऐसी है ठंडी है, ठंडी वाली आपको चूस करनी है तो अगर हम बात करें चिन हूग की या फिर सिरको की या फिर जोंडा तो यह तीनों ही क्या है आपकी गर्म हवाए हैं ठीक है लेकिन अगर आप बात करें पैमपीरो की पैमपीरो कैसी है ये कोल्ड विंड है तो इस तरीके से सही आंसर क्या होगा हमारा नंबर वन यानि की पैमपीरो अगला यहां पर कोशन है कोशन नंबर नाइन जिसमें घास संग्रक्षन शेत्रों से संबंदित स्टेट्मेंट आपको दे रखे हैं और आपको यहां पर सही जो कथन है वो आपको उसको चूज करना है सबसे पहला यहां पर है कि भारत का पहला घास संग्रक्षन शेत्र रानी खेत में इस्थेत है या फिर इसको इस्थापित किया गया है एकदम सही है दूसरा यहां पर बात करें कि कारवन सोखने की तो कारवन सोखने में जो घास के मैदान होते हैं यह बन भूमी से अधिक प्रभावी हैं ये statement भी correct है तीसरा statement इन्हें संग्रक्षित इनका संग्रक्षन जो है वो इसलिए जरूरी है क्योंकि पारिस्तिति की संतुलन जो है वो बिगड़ सकता है अगर इनका संग्रक्षन नहीं किया गया तो तीसरा statement भी यहां पर correct है तो इस तर है 10 November को एकदम सही है अच्छा इनके आपको theme बताने हैं एक तो आप बताईएगा विश्व विज्ञान दिवस की और दूसरा बताईएगा लोग सेवा प्रसारन दिवस की इसकी theme आप comment section में बताईएगा तो दूसरे की अगर हम बात करें विश्व सोचाले दिवस ये आप का 11th of November अचा comment section में ये भी बताईएगा कि रास्ति ये शिक्षा दिवस जो होता है वो क्यों मनाया जाता है और किसके उपलक्ष में मनाया जाता है ये सारी चीजें जो है इसके बारे में आप बताईएगा इससे previous जो वीडियो थे जो quiz वाला था हमारा तो उसमें मैंने and I hope कि अगर आपको याद है वो चीज तो जरूर इसको आप comment section में बताईएगा इसके बाद आगे बढ़े अगला यहाँ पर question है एक जनपद दो उत्पाद योजना जो है वो कौन से state ने start करी हरयाना उत्तरप्रदेश महरास्त या फिर उत्तराखंड तो इसका सही आंसर क् आपका उत्तराखंड अचा आगे हम बढ़ें इस quiz के वीडियो में इससे पहले एक चीज आप लोगों से बोलना है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें आप लोगों के यहाँ पर लाइक बढ़ते हैं लाइक अच्छे खासे आ रहे हैं हर एक वीडियो पर बट उसके according अगर आप मतलब इन वीडियो को शेर नहीं कर रहे हैं अपने friends के साथ में तो देखिए यह थोड़ा सा जात्ती हो जाएगी क्योंकि अगर आपको यह वीडियो पसंद आ रहा है और आप अपने friends के साथ श ठीक है और चैनल को तुरं सब्सक्राइब करिए तो इसके बाद अब जो है आगले question पर बढ़ते हैं अगला question यहाँ पर जो है उसमें बात करी गई है आपका जो अंतरास्तिय सौर गठवंदन है ठीक है अंतरास्तिय सौर गठवंदन की जो चौती आम सभा हुई थी उससे statement है एक trillion dollar निवेश के लिए Bloomberg philanthropy के साथ साज़दारी की इसने घोशना करी यह वाली बात भी सही है मतलब जो अंतरास्तिय सौर गठवंदन है यह जो है एक trillion US dollar जो है इसको जुटाने के लिए Bloomberg philanthropy के साथ में साज़दारी करेगा इस चीज़ की भी यहाँ पर घोशना करी गई इस आम सभा में इसके बाद next है आपका कि सभा में दो कारिकरम एक आपका solar PV पैनलों और बैटरी उपयोग अप्षिस्ट का प्रवंदन और solar hydrogen कारिकरमों की शुरुवात यहाँ पर करी गई यह भी सही है तो इस तरीके से जो हमारा सही आंसर होगा वो क्या होगा all of the above यानि कि यह सभी जो है वो correct है इसके बाद अगले question की तरफ चले अगला question यहाँ पर है निम्न में से किस दिवस की theme जो है वो building back together for peace and prosperity यह है तो इन days में से कौन से day की जो theme है वो क्या है आपका building back together for peace and prosperity तो सही इसका answer क्या होगा विश्व पोलियो दिवस होगा सही रास्ट दिवस यह कौन से उस पर मनाया जाता है मतलब कौन सी इसकी date है और इसका theme इस बार का क्या रहा तो देखिए इसका सही आंसर है इस वाले question का वो क्या होगा आपका सही रास्ट दिवस इसके बाद अब move करते हैं अगले question पर अगला question यहाँ पर दिया हुआ है कि इंडिया international science festival 2021 इसक साथ में संस्क्रण का आयोजन पनजी में हुआ था बिल्कुल ठीक है दूसरा अगर हम बात करें इसका मुख विशय या फिर जो theme थी वो क्या थी celebrating creativity in science तो यह वाली बात भी यहाँ पर सही है बहुत important है देखिए इंडिया international science fest को उपर कुछ ना कुछ आप से पूशा जरू स्टेट्मेंट है वो चूस करना है पहला स्टेट्मेंट है कि हवीव गंज railway station इसका नाम बदल कर रानी कमलापती railway station कर दिया गया एकदम सही है और आई होब कि आपको पता होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि कौन से सामराज जिसे रिलेटेड थी रानी कमलापती तो यह आपके गौंड सामराज इसे तो यह वाला स्टेट्मेंट भी यहां पर करेक्ट है तो हमारा आंसर क्या होगा बोट ठीक है दोनों यहां पर सही होंगे इसके बाद आगे मूव करते हैं अगले कोशन पर अगला कोशन यहां पर है दो हजार एक्किस की अगर हम बात करें तो जो सही आंसर होगा वो क्या होगा तो यह जो पोचमपली गाउं है यह कहां का है तेलांगना का यानि कि जो सेकंड वाला है वो यहां पर करेक्ट होगा इसके बाद अगला यहां पर कोशन है निम्द में से कौन सा देश छे देशों के मद आयोजित किये जा रहे है एक उसे भी इंडिया कि बात कर लें जापान की बात करें यू की बात करें या फो कि डेलिया की बात करें तो चाइना से हर कोई खफा है इंडिया तो उस पेशली होके हमारी तो जमीन ही कब जा रहे हैं यह ठीक है फ्या gen प्रावधान मंत्री के आवागमन के दोरान विशेश सुरक्षा जो दल होता है इसको सभी प्रकार की साहता प्रदान करना राज्य सरकार की जिम्मेदारी है यह कौन सी धारा है जिसके तहत यह प्रावधान किया गया है तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर होगा वो आपको बताना है धारा 10 है धारा 11 धारा 12 या फिर धारा 14 तो सही आंसर क्या होगा धारा 14 जो है वो यहाँ पर सही है इससे रिलेटेट है यानिकी section 14 ठीक है जो कि आपका SPG Act है उसके थुरू अच्छा ये आप comment section ने बताईएगा क SPG Act जो है ये कौन से year का है बहुत बड़ा important question है देखिए एक्जाम में 110 परसेंट आपको इससे related question देखनों को मिलेगा और यही main question है जो आप से पूछे जाएंगे के पाद आज का अगला question है सामोहिक सुरक्षा संधी गठन यानिकी collective security treaty organization ये जो है इसका मुख्याला कहां प organization यभी ये limelight में रहा है तो current का ही ये है तो इससे related आप से question पूछा या सकता है mainly इसके बारे में यही पूछेंगे headquarter कहां पर है तो headquarter आपको इसका पता होना चाहिए Moscow है इसके बाद आगे बड़े अगला question यहां पर है भारत में जनगर्णा से related जो statement है वो यहां पर आप कुछ facts मिलते हैं कुछ बाते मिलती हैं कि 800-600 इसा पूर्ण के दोरान किसी परकार की यहां पर जनगर्णा की गई थी इसके अलावा दूसरा statement है वो यहां पर है कि इसका दायत्व जो ग्रह मंत्राले है इसके अधीन महा पंजियक एवं जनगर्णा आयुक्त कार्याले इसक अपना घर छोड़कर भागने को मजबूर होना यह जो फिलस्तीनी है यह इसको किस तरीके से किस शब्द से बया करते हैं क्या बोलते हैं इस चीज़ के लिए क्या इसको यह अपर सही आंसर क्या होगा आपका अलनकाब यह फिर अलनकबा ठीक है सब्सक्राइब तर्ड वाल उसके सब्सक्राइब अग्ला कोशन है कि भारत स्रीलंका समझ ओट के रूप में खंट होता है इस यह कौन से रचाइवले जैवर्दने नेखीरakahे Сов santé तो यह साल है यह आपको साल बताना है कि कौन सा यह year है तो सही आंसर क्या होगा आपका 1987 अब इसके बाद हम next question पर पढ़ें इससे पहले आप लोगों से एक चीज बोलना है कि आप लोग सबसे पहले तो steady for civil services को join करिए वहाँ पर subscribe करिए चैनल को और जो यह आपका online exam preparation है इसको भी तुरंत यहाँ पर join करिए subscribe करिए आप यह जरूरी इसलिए है कि यहाँ पर आपका daily quiz चलेगा तो आप अपने आपको test कर पाएंगे कहां आप stand कर रहे हैं वहीं आप study for civil services को अगर join करते हैं तो वहाँ पर आपको daily current affair को जो वीडियो आप मिल ले हैं तो आपकी current affair तयार ह होगी और इसके अलाबा जो पापा वीडियो हैं यहाँ पर subject specific जो वहाँ पर material पढ़ा होगा जो free of cost है वह वीडियो मतलब paid नहीं है आप सीधे उसको जाकर देख सकते हैं तो आप वहाँ पर जाकर जरूर उसको join करें ठीक है और कम से कम अपने 5 friends में जरूर हमारे link को share करें और जो telegram group का link आपको दिया हुआ description box में उसको भी जाकर तुरंट वहाँ पर join करिए ताकि आपको daily अगर YouTube से notification ना मिल पाए तो at least आपको वो notification टेलिग्राम के थूर मिल पाए ठीक है तो अब जो है अगले question पर बढ़ते हैं अगला question यहाँ पर है निम्न में से कौन सा देश question पर बढ़ते हैं अगला question यहाँ पर 25 नंबर का जिसमें बात करी गई है कि यहाँ पर आपको एक तरफ तो gland दे रखी है गरंती दे रखी है और दूसरी तरफ आपको हार्मोन दे रखी है तो यहाँ पर जो गलत है वो आपको चूज करना है कि गलत कौन सा वाला है तो सबस इससे related आपको question 110% exam में देखने को मिलता है कोई भी paper आप ठाके देखिए PCS का या फिर RO का आपको यह वाले questions मिलेंगे ही इसके अलावा adrenal gland की हम बात करें तो यह यहाँ पर दिया हुआ है noradrenaline लाइन तो यह भी यहाँ पर एकदम correct है इसके बाद जो आखरी वाला यहाँ प होता है वहीं अगर हम बात करें testo से secret होने वाला तो यह का है अपका testosterone ठीक है तो testosterone कहां से होता है आपका testosterone कहां से होता है यह आप लोग बताएंगे comment section में इसके बाद आज के अगले question पर चलते हैं अगला question यहाँ पर दिया हुआ है सोन भद्र जो है वो निम्द में से कौन स सिधातु में पाई जाती है अब इसमें यूरेनियम है पाई राइट है एंडल्यूसेट है या फिर दोलो माइट है तो कौन सा यहाँ पर होगा आपको यह बताना है तो देखिए यहाँ पर गर हम बात कर रहें सोन बद्र की तो यूपी में मतलब जो mineral rich area है वो यह सोन बद आपको चैन करना है सबसे पहले यहाँ पर दे रखा है रेनु कूट जो कि यहाँ पर aluminium उद्योक से related है तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पर सुमेले थे ठीक है अब दूसरा गरम बात करें अलीगड की तो यह खेल समान यहाँ पर दिया हुआ है इसके लाव यहाँ पर खेल समान तो अलीगड तालों के लिए फेमस है ठीक है तो इस तरीके से यह भी यहाँ पर गलत है और खेल समान आपका मेरट वापर रिलेट होना चाहिए तो यहाँ पर एकदम करेक्ट है कि aluminium industry से related है इसके बाद आज का जो हमारा 28th question है जिसमें बात करी गई है निमलिकित में से सरवादिक जनसंख्या वाला जिला यानि कि district कौन सा है तो इसमें इलाबाद है मुरादाबाद है गाजियाबाद है और आजमगड है तो सही आंसर क्या होगा आपका इलाबाद ठीक है इसके बाद आज का उन्तीसवा question है कि जनगरणा 2011 के अंतिमाक्णों क यहाँ पर सही होगा इसके बाद बढ़ते हैं आज के आखरी question पर जो कि यहाँ पर आपको युग्म दे रखे हैं जो गलत युग्म है वो आपको बताना है इसमें एक है आपका खार्तूम यह सुडान ठीक है खार्तूम जो कहां पर है आपका सुडान में है और नील नदी क किनारे है वहीं अगर बसरा की बात करें तो यह आपका टिग्रिस तो यहाँ पर आपको बताना है कि गलत जो है वो गलत कौन सा है तो देखिए यहाँ पर बसरा की बात करें तो बसरा यहाँ पर इनकरेक्ट दिया हुआ है ठीक है क्योंकि बसरा कौन सी रिवर के किनारे यह जरूर बताईएगा और अगर यह आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और कम से कम अपने पांच फ्रेंड्स में जरूर इसको लिंक को शेयर करिए ताकि वो लग भी हमाई साथ जुड़ पाएं और डेली अपने आपको टेस्ट कर पाएं कि वो कितना तयार है आने वाले एक्जाम के लिए ठीक है फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में तिल देन थेंक यू सो मच है वनाइस डे बाबाए